नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जो बाइडेन अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति बन गए हैं। लंबे इंतजार के बाद यह तय हो गया है कि जो बाइडेन राष्ट्रपति होंगे। बता दें कि जो बाइडेन सबसे उम्रदराज राष्ट्रपति हैं जो व्हाइट हाउस पहुंचे हैं। मीडिया की खबरों के अनुसार डेमोक्रेटिक पार्टी के प्रत्याशी जो बाइडेन ने दो सौ नब्बे इलेक्टोरल वोट लेकर अपने विरोधी प्रत्याशी डोनाल्ड ट्रंप को शिकस्त दी है। चुनावी परिणाम भले ही अब साफ हो गया हो, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने अभी हार नहीं मानी है। उन्होंने कोर्ट में चुनौती देंगे। झारखंड के करीब सभी जिलों में न्यूनतम तापमान सामान्य से नीचे चला गया है। करीब दो सप्ताह से मौसम में बदलाव का असर महसूस किया जा रहा है। मौसम विभागों की माने तो रात में न्यूनतम तापमान में गिरावट आने के कारण अगले दो दिनों के अंदर कोहरा व धुंध दिखने लगेगा। मौसम विभाग के मुताबिक राजधानी रांची समेत झारखंड के अन्य जिलों में अगले दो दिनों के अंदर कोहरा व धुंध दिखने लगेगा। रात में न्यूनतम तापमान में गिरावट आने के कारण ये बदलाव दिखेगा। व्हाट्सएप के जरिए आज बच्चों तक पहुंचेगा संशोधित सिलेबस। राज्य के हाई और प्लस टू स्कूलों के छात्र छात्राओं को व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से रविवार को संशोधित सिलेबस मिल जाएगा। जो बच्चे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं उन्हें क्लासवार बुकलेट तैयार कर संशोधित सिलेबस उपलब्ध कराया जाएगा। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने संशोधित सिलेबस का पीडीएफ फाइल तैयार कर लिया है। रविवार से इसे बच्चों को उपलब्ध कराया जाएगा। बता दें कि व्हाट्सएप ग्रुप के अलावा स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग, ई विद्या वाहिनी ऐप, झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद, झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद, झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक के जिलों के वेबसाइट पर भी उपलब्ध रहेगा। किसानों को तोहफा, साधारण धान बोनस के साथ दो हज़ार पचास रुपया होगा। राज्य के किसानों को तोहफा देने की तैयारी है। मुख्यमंत्री hemant Soren ने खरीफ विपणन मौसम 2020-21 के दौरान किसानों से न्यूनतम समर्थन मूल्य पर धान खरीद के लिए धान अधिप्राप्ति योजना के स्वरूप को मंजूरी प्रदान की है। बता दें कि अब इस प्रस्ताव को मंत्रिपरिषद की अगली बैठक में विचार करने के लिए रखा जा सकता है। इससे अब उन्हें साधारण धान का न्यूनतम समर्थन मूल्य दो हज़ार पचास रुपये प्रति क्विंटल दिया जाएगा। मनरेगा में संविदा कर्मियों को ईपीएफ सुविधा मिलेगी। मनरेगा के अंतर्गत संविदा पर कार्यरत पदाधिकारियों और कर्मियों को सामाजिक सुरक्षा एवं कर्मचारी भविष्य निधि की सुविधा मिलेगी। मुख्यमंत्री hemant Soren ने इस आशय से संबंधित प्रस्ताव को सशर्त स्वीकृति दे दी है। इस स्वीकृति योजना सह वित्त विभाग की सहमति प्राप्त करने की शर्त पर क्रमिक विभाग की सहमति संसूचित करने के आलोक में दी है। बता दें कि इससे संबंधित प्रस्ताव भारत सरकार के दिशा निर्देश और संविदा पर कार्यरत मनरेगा कर्मियों की मांग के आलोक में गठित किया गया है।
तस्करी के शिकार नाबालिगों को हर महीना 2000 जबकि बालिकों को रोजगार देगी झारखंड सरकार। मुख्यमंत्री hemant Soren ने शनिवार को मानव तस्करी के शिकार बच्चे और बच्चियों के लिए बड़ा ऐलान किया है। सीएम ने कहा कि सरकार ट्रैफिकिंग के शिकार नाबालिगों को हर माह दो हजार रुपये देगी, जबकि बालिकों को रोजगार मुहैया कराएगी। उन्होंने कहा कि इसके साथ ही सरकार तस्करों की चंगुल से छुड़ाए गए लोगों को हुनरमंद बनाएगी। झारखंड के 8000 वकीलों की प्रैक्टिस पर खतरा मंडरा रहा है। इन वकीलों ने यदि अपने प्रमाण पत्रों का सत्यापन नहीं कराया तो इनके लाइसेंस रद्द कर दिए जाएंगे और वकालत पर रोक लगा दी जाएगी। बता दें, सत्यापन के लिए झारखंड बार काउंसिल सभी वकीलों को अंतिम अवसर प्रदान कर रहा है। राज्य में झारखंड बार काउंसिल से करीब तीस हजार वकील निबंधित हैं और अभी तक उन्नीस हजार ने ही अपने प्रमाण पत्रों का सत्यापन करवाया है। ऐसे में वकीलों को 15 नवंबर तक ब्यौरा देने का अंतिम अवसर दिया गया है। झारखंड में फिर बढ़ने लगी बेरोजगारी। कोरोना काल में झारखंड में बेरोजगारी घटने की दर थम गई है। अक्टूबर में फिर से प्रदेश में बेरोजगारी बढ़ने के रुझान दिखने लगे हैं। महीने भर में इसमें तीन दशमलव छः फीसदी का इजाफा हुआ है। Centre for monitoring of Indian economy के ताजे आंकड़े से इसका खुलासा हुआ है। बता दें, सितंबर में झारखंड में बेरोजगारी दर आठ दशमलव दो फीसदी थी। यह अक्टूबर के अंत में बढ़कर ग्यारह दशमलव आठ फीसदी हो गई है। गर्भवती महिलाओं का पूरा खर्च उठाएगी सरकार। सुरक्षित प्रसव को केंद्र में रहकर राज्य सरकार गर्भवती महिलाओं का पूरा खर्च वहन करेगी। इस बाबत राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान के तहत राज्य में सुरक्षित मातृत्व सुमन योजना शुरू होगी। इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। इस योजना को शुरू करने का मुख्य उद्देश्य चिकित्सकों की निगरानी में गर्भवती महिलाओं का प्रसव सुनिश्चित कराना है, ताकि जच्चा बच्चा दोनों पूरी तरह सुरक्षित रहे। भौतिक सत्यापन के बाद ही छात्रवृत्ति। अल्पसंख्यक प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति में फर्जीवाड़ा सामने आने के बाद सरकार अब फुल प्रूफ होकर ही छात्रवृत्ति स्वीकृति करेगी। अब भौतिक सत्यापन में सही पाए जाने के बाद ही छात्रवृत्ति के लिए केंद्र को अनुमोदन भेजा जाएगा। कल्याण विभाग के सचिव अमिताभ कौशल ने 2020-21 सत्र से भौतिक सत्यापन के बाद ही छात्रवृत्ति की अनुशंसा करने के निर्देश सभी उपायुक्तों तथा जिला कल्याण पदाधिकारियों को दिए हैं। निर्देशानुसार भौतिक सत्यापन स्कूलों के साथ साथ सभी लाभुक बच्चों का भी होगा। झारखंड में 340 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से छियासी, बोकारो इकतीस, चतरा तीन, देवघर सत्रह, धनबाद चौवालीस, दुमका एक, पूर्वी सिंहभूम चौवालीस, गढ़वा आठ, गिरिडीह दो, गोड्डा पाँच, गुमला नौ, हजारीबाग छः, जामताड़ा पाँच, खूंटी पाँच, कोडरमा पाँच, लातेहार दस, लोहरदगा तीन, पलामू अठारह, रामगढ़ सात, साहेबगंज छः, सरायकेला खरसावां नौ, सिमडेगा पाँच, पश्चिमी सिंहभूम से ग्यारह मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख चार हजार दो सौ उनचालीस है, जबकि अंठानवे हजार सात सौ छिहत्तर लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ संतानवे की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या पचासी लाख सात हजार दो सौ तीन है, जबकि अठहत्तर लाख सड़सठ हजार दो सौ इक्यानवे लोग स्वस्थ हुए और एक लाख छब्बीस हजार एक सौ इकसठ की मृत्यु हो गई।
भारत में नए केस छियालीस हज़ार एक सौ बावन मिले हैं, जबकि अड़तालीस हज़ार पाँच सौ बयासी लोग स्वस्थ हुए हैं। भारत में एक्टिव केस पाँच लाख ग्यारह हज़ार नौ सौ तेईस है, जबकि झारखंड में एक्टिव केस पैंतालीस सौ छियासठ है। राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा के लिए दसवीं के छात्र जल्द करें आवेदन। तेरह नवंबर तक राष्ट्रीय प्रतिभा खोज की परीक्षा को लेकर आवेदन होगा। परीक्षार्थी के समक्ष छः दिन ही आवेदन करने की तिथि शेष बची है। बता दें कि दसवीं में अध्ययनरत छात्र ही परीक्षा में हिस्सा ले सकते हैं। पाँच दिसंबर को जैक की वेबसाइट से प्रवेश पत्र डाउनलोड किया जा सकता है। वहीं राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा को लेकर कोई भी निर्धारित पाठ्यक्रम नहीं है। बता दें कि विद्यार्थियों को अपनी तैयारी करनी पड़ती है। परीक्षा तेरह दिसंबर को निर्धारित है। सफल विद्यार्थियों में से कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं विद्यार्थियों को प्रत्येक माह बारह सौ पचास रुपया दिए जाएंगे। सर्विस लोक अदालत छब्बीस को पूरे झारखंड में होगा आयोजन। झारखंड विधिक सेवा प्राधिकार की ओर से 26 नवंबर को पूरे राज्य में सर्विस लोक अदालत का आयोजन किया जा रहा है। इसकी तैयारी को लेकर झालसा की टीम जुटी हुई है। बता दें, इस लोक अदालत में राज्य सरकार के सेवानिवृत्त कर्मचारी, विश्वविद्यालय, बीसीसीएल, एचईसी सहित सभी विभागों के कर्मचारी अपना आवेदन दे सकते हैं। झालसा की कोशिश है कि इन विवादों का कोर्ट पहुंचने से पहले ही निपटारा कर दिया जाए और जो मामले कोर्ट में लंबित है उन्हें लोक अदालत में लाते हुए निपटारे की कोशिश की जाए। रेलवे बोर्ड ने वापस लिया आदेश, तीन हजार कर्मियों को नहीं लौटाने होंगे साढ़े चार करोड़ रुपए। रांची मंडल के तकरीबन तीन हजार कर्मचारियों को रात्रि भत्ता के साढ़े चार करोड़ रुपए अब वापस नहीं करना होगा। इस संबंध में रेलवे बोर्ड का आदेश आने के बाद रांची रेल मंडल के कर्मचारियों में खुशी का माहौल है। ऐसा आदेश आ जाने से अब उन कर्मचारियों का डेढ़ लाख रुपए बच जाएगा जिनका बेसिक तैंतालीस हजार छः सौ रुपये से अधिक है। नौवीं से बारहवीं के छात्रों के लिए बीस हजार प्रश्नों का बैंक तैयार कर रहा शिक्षा विभाग। झारखंड सरकार के स्कूली शिक्षा विभाग एवं साक्षरता विभाग की ओर से कक्षा नवम से बारहवीं के छात्रों की सहूलियत के लिए बीस हजार प्रश्नों का बैंक तैयार कर रहा है। इसी बैंक के आधार पर परीक्षार्थियों से प्रश्न पूछे जाएंगे। इसके लिए झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद ने लर्नेटिक्स ऐप तैयार कर लिया है। बता दें, इस ऐप में सारे प्रश्नों को अपलोड किया जा रहा है। इस ऐप के माध्यम से कभी भी किसी विषय का कोई अध्याय भी छात्र पढ़ सकते हैं। झारखंड में जंगल राज की शुरुआत, भाजपा। झारखंड में भी जंगल राज शुरू हो गया है। इसका ताजा उदाहरण दुमका बना है, जहां दिन दहाड़े मेन रोड बक्सा दुकान में एक महिला की हत्या कर दी गई है। भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता अविनेश कुमार सिंह ने शनिवार को कहा कि hemant Soren सरकार के 10 महीने के शासन में सिर्फ अपराध और भ्रष्टाचार का ही ग्राफ बढ़ा है।
छठ व्रत पर शीघ्र गाइडलाइन जारी हो, रघुवर दास। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने राज्य के मुख्यमंत्री hemant Soren को पत्र लिखकर छठ व्रत को लेकर यथाशीघ्र कोविड 19 का गाइडलाइन जारी करने को कहा है। दास ने शनिवार को कहा कि कोविड 19 का छठ व्रत पर अभी तक गाइडलाइन जारी नहीं करने के कारण छठ व्रती असमंजस की स्थिति में है। लालू यादव के स्वास्थ्य में गिरावट। रिम्स में इलाजरत लालू प्रसाद की तबीयत में अचानक गिरावट आई है। डायबिटीज के मरीज होने के कारण उनके क्रिएटिनिन लेवल में अचानक वृद्धि हुई है। रिम्स में लालू प्रसाद यादव का इलाज कर रहे डॉक्टर उमेश प्रसाद के मुताबिक अगर उनके स्वास्थ्य में ऐसे ही गिरावट जारी रही तो उन्हें डायलिसिस की जरूरत पड़ सकती है। रिम्स प्रबंधन की तरफ से इसकी जानकारी हाई कोर्ट को भी दी गई है। हाई कोर्ट ने रिम्स प्रबंधन से लालू यादव के स्वास्थ्य पर रिपोर्ट मांगी थी। बसों के किराए में बढ़ोतरी नहीं कर सकेंगे संचालक। झारखंड सरकार ने बस समेत सार्वजनिक वाहनों के परिचालन के लिए गाइडलाइन जारी किए हैं। इसके मुताबिक वाहन संचालकों को कोविड 19 के नियमों का पालन करना होगा। वहीं बसों या दूसरे वाहनों के परिचालन को लेकर भाड़ा बढ़ोतरी पर रोक लगा दी गई है। बता दें, 8 नवंबर से अंतर्राज्यीय बस सेवा का परिचालन शुरू होना है। यात्रा के दौरान चालक, सहायक और यात्रियों को मास्क या फेस कवर पहनना होगा। वाहन में स्प्रे सैनिटाइजर रखना होगा। हर यात्री के पूर्व सीटों को पूरी तरह सैनिटाइज करना होगा। झारखंड में स्कूल, सिनेमा हॉल और मेला पर पाबंदी 30 नवंबर तक बढ़ी। झारखंड में स्कूल, कॉलेज के साथ साथ प्रशिक्षण व कोचिंग संस्थान 30 नवंबर तक बंद ही रहेंगे। सिनेमा हॉल, स्विमिंग पूल और मनोरंजन पार्क भी नहीं खुल सकेंगे। जुलूस, मेला प्रदर्शनी व दर्शकों के साथ खेल गतिविधियां भी अगले आदेश तक प्रतिबंध रहेगी। सरकार ने इनसे कोई भी छूट नहीं दी है। इसके अतिरिक्त कंटेनमेंट जोन के बाहर पूर्व में जारी छूट लागू रहेगी। एससी एसटी मामलों की सुनवाई के लिए झारखंड में खुलेंगे 20 विशेष न्यायालय। अनुसूचित जाति और जनजाति से जुड़े मामलों की जल्द सुनवाई के लिए राज्य भर में 20 और विशेष न्यायालय खुलेंगे। बता दें, अभी रांची, हजारीबाग, धनबाद और देवघर में ही इस तरह की विशेष अदालत है। अब राज्य के बचे 20 न्याय मंडलों में भी उनका गठन होगा। इन विशेष न्यायालयों का गठन अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अधिनियम के तहत दर्ज वादों के त्वरित निवारण के लिए हो रहा है। रांची को जगमग करने के लिए 10 करोड़ की जरूरत, मेयर आशा। रांची नगर निगम की स्टैंडिंग कमेटी की बैठक में कहा गया कि रांची नगर निगम को जगमग करने के लिए 10 करोड़ रुपए की जरूरत है। यहां सर्वे के बाद पता चला कि राजधानी में 10,000 स्ट्रीट लाइट लगाई जानी है, लेकिन पैसे की कमी की वजह से यह काम नहीं हो पा रहा है। नगर निगम ने राज्य सरकार से यह रकम मांगी थी, लेकिन अब तक रकम नहीं मिली है। इसके अलावा नाली, सड़क आदि निर्माण के लिए भी रकम जारी नहीं की गई है। इस वजह से राजधानी का विकास अवरुद्ध हो गया है। मेयर आशा लकड़ा की अध्यक्षता में हुई नगर निगम की स्टैंडिंग कमेटी में इन मुद्दों पर चर्चा हुई।
हजारीबाग जेल में कैदी की मौत के बाद जेलर पर प्राथमिकी की मांग। हजारीबाग जेपी केंद्रीय कारा में आठ साल से हत्या के मामले में उम्र कैद की सजा काट रहे एक बंदी की मौत के बाद परिजन उनके शव के साथ जयनगर स्थित गांव में धरने पर बैठे। बता दें, इस मामले में मृतक के पुत्र दीपक पंडित जेलर पर हत्या का आरोप लगाते हुए जेलर पर प्राथमिकी दर्ज करने की मांग कर रहे हैं। जेलर पर प्राथमिकी दर्ज करने की मांग को लेकर पूर्व विधायक जानकी प्रसाद यादव के नेतृत्व में दो घंटे से परिजन तथा ग्रामीण मुसौआ में धरना पर बैठे हुए हैं। स्कूल में भोजन के लिए अब बच्चों को थाली लेकर जाने की जरूरत नहीं। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों को निर्देश दिया है कि विद्यालयवार और कक्षावार ऐसे विद्यालय जहां मध्याह्न भोजन ग्रहण करने के लिए एक भी प्लेट नहीं है, उनकी सूची मंगाई जाए। सरकार द्वारा भले ही स्कूल खोलने को लेकर किसी भी तरह का दिशा निर्देश अभी जारी नहीं किया गया है, लेकिन इसकी तैयारी अभी से शुरू हो गई है। बता दें, स्कूल खोलने के बाद मध्याह्न भोजन में किसी भी तरह की समस्या विद्यार्थियों को न हो, इस दिशा में शिक्षा विभाग ने पहल शुरू की है। साहेबगंज के प्रत्येक प्रखंड में खेल मैदान के लिए भूमि चिन्हित। साहेबगंज उपायुक्त रामनिवास यादव ने सभी बीडीओ को अपने अपने प्रखंड में खेल मैदान के लिए भूमि चिन्हित करने को कहा है। धन्यवाद।